ब्रजभूषण शरण सिंह मामले में दिल्ली पुलिस की जांच जारी है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है, क्या ब्रजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी हो पाएगी या नहीं? जी हां, हर किसी के मन में यही सवाल है। लगातार जितने भी यहाँ पर समर्थक विनेश फोगाट, sakshimalik और बजरंग पुनिया के समर्थन में और उन सात महिला पहलवानों के समर्थन में जिन्होंने इस मामले में शिकायत दर्ज कराई है, लगातार समर्थन मिल रहा है। लेकिन समर्थन का अंत कहाँ होगा और जिस तरीके से यहाँ पर तमाम चौंकाने वाली बातें जनता के बीच रखी गई, ये सब सभी के होश उड़ा रही हैं। लेकिन अब कुछ पहलुओं पर नजर डालते हैं कि ब्रजभूषण शरण सिंह की क्या गिरफ्तारी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। सबसे पहला पॉइंट ये निकल रहा है कि सच कौन बोल रहा है, झूठ कौन बोल रहा है। ब्रजभूषण ने भी कई बातें करी, महिला पहलवानों ने भी कई बातें करी, लेकिन महिला पहलवानों ने एफआईआर दर्ज करा रखी है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर उनकी एफआईआर दर्ज हुई थी, लेकिन दिल्ली पुलिस की जांच अलग-अलग राज्यों के साथ तमाम बातों को लेकर यहां पर की जा रही है। लेकिन रही बात गिरफ्तारी की, तो अभी तक इस मामले में गिरफ्तारी होनी होती तो शायद हो जाती, क्योंकि ब्रजभूषण शरण सिंह मामले में अभी तक ऐसा कोई चौंकाने वाला खुलासा पुलिस के सामने नहीं हुआ है, सिवाय यहां पर देखा जाए गवाहों के और यहां पर जो बयान दर्ज किए गए उसके सिवाय, क्योंकि कई सारे मामले ऐसे होते हैं जहां पर कुछ सबूत ही मांगे जाते हैं कि हाँ आपके साथ ऐसा हुआ है। जैसे मान लीजिए कि एक लड़की को साइबर क्राइम का शिकार होना पड़ा या फिर सोशल मीडिया पर कोई लड़का उसे परेशान करा, तो लड़की के पास ये सबूत रहता है कि मेरे पास उसकी मैसेजेस, कॉल ये सब आए तो उसने मेरे को परेशान किया। इसके आधार पर पुलिस उस लड़के को तुरंत ही धर दबोचती है। लेकिन ऐसा ब्रजभूषण शरण सिंह मामले में नहीं है, ना ही कोई फोन डिटेल, ना ही कोई मैसेजेस, ना ही कोई वीडियो चैट, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नजर नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर पुलिस लगातार जांच कर रही है, लेकिन पहलवानों की मांग यही है कि गिरफ्तारी नहीं होती तब तक हम हटेंगे नहीं, क्योंकि अगर हम ये गिरफ्तार नहीं हुए तो ये हम बाहर, अगर हम धरना प्रदर्शन खत्म करके बाहर जाएंगे तो ये हमें परेशान करते नजर आएंगे, हम पर दबाव डालेंगे केस वापस लेने के लिए, जो हम चाहते नहीं। तो इस तरीके से ब्रजभूषण शरण सिंह मामले को लेकर लगातार सबकी नजरें बनी है। और गिरफ्तारी को लेकर रही बात, तो अब ब्रजभूषण शरण सिंह से भी कुछ बड़े सबूत, कुछ बड़े कागजात मांगे गए हैं इस मामले पर, और महिला पहलवानों ने पहले ही सब कुछ सारे चीजें पेश कर रखी हैं। और नार्को टेस्ट एक ऐसी उम्मीद है जिसमें कई सारी बातें निकलकर सामने आ सकती हैं, क्योंकि नार्को टेस्ट को लेकर सबसे पहले महिला पहलवान बजरंग पुनिया ने ही आवाज उठाई है। लेकिन देखते हैं गिरफ्तारी को लेकर कोई खबर सामने आती है या नहीं, ये देखना बेहद दिलचस्प रहेगा। लेकिन आपको क्या लगता है कि केस के हालात को देखते हुए, बारीकियों को देखते हुए क्या ब्रजभूषण गिरफ्तार हो पाएंगे या बच जाएंगे? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।